हेलो दोस्तों, फर्स्ट क्वार्टर का one of the most expected result ITC का अब बाहर हो चुका है। रिजल्ट कैसा रहा है, रिजल्ट को हम कंपेयर करने वाले हैं। हमने कुछ प्री कोविड लेवल के भी डेटा निकाले हुए हैं, उनके साथ भी कंपेयर करेंगे कि कैसा रिजल्ट आया है। मुझे उम्मीद है आपको हर बार की तरह वैल्यू मिलेगी। सबसे पहले प्रॉफिट की बात कर लेते हैं। ये जो अप्रैल से जून, जिसे क्वार्टर वन कहा जाता है, तो यहां पर जो प्रॉफिट हुआ है, ध्यान दीजिए यहां पर 3013 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। अब कंपेयर तो करना पड़ेगा हमको, तो देखिए पिछले साल का जो क्वार्टर वन था, जब लॉकडाउन लगा हुआ था, अचानक से देश बंद हो गया था इस कोरोना के कारण में, तो 2342 करोड़ का यहां पर प्रॉफिट था। तो उसके साथ अगर आप कंपेयर करेंगे तो आपको अच्छा लगेगा ही रिजल्ट। लेकिन हमको तो 2019 में भी जाना है, क्योंकि जब चीजें सामान्य थी तो उसके साथ कैसा कंपैरिजन में रिजल्ट है। तो आप देखिए 2019 का जो अप्रैल से जून था तो 3173 करोड़ का प्रॉफिट था। तो उसके कंपैरिजन में देखें तो प्रॉफिट थोड़ा सा कम हुआ है। लेकिन यहां पर मैं आपको एक बात बता दूं, देश एक बहुत ही दर्दनाक एक समय से गुजरा है अप्रैल के महीने में, अप्रैल के तीसरे महीने से मई के दूसरे तीसरे सप्ताह तक, जहां पर अचानक से सेकेंड वेव आई थी। बहुत ही दुख वाला समय था हम सबके लिए। तो उसके हिसाब से अगर मैं खाली रिजल्ट पे फोकस करूं तो एक डिसेंट, और डिसेंट ही नहीं, एक अच्छा रिजल्ट आया हुआ है। जनवरी से मार्च जनरली स्ट्रांग रहता है, तो 3748 करोड़ का प्रॉफिट था और प्रॉफिट थोड़ा सा सीक्वेंशियली कम हुआ है, लेकिन हमको रियलिटी को भी यहां पर देखना होगा। इनकम की बात कर लेते हैं। इनकम हुई है कितनी? 13,388 करोड़। ये सब दोस्तों आईएनआर रुपया में डेटा है दोस्तों, तो ये डेटा आप देख सकते हैं। पिछले साल कितना जब लॉकडाउन था 10,398 करोड़ का था, तो प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है। और जब स्थिति सामान्य थी, कोरोना जब नहीं था, 2019 यही तीन महीने कैसा प्रॉफिट था? 12,122 करोड़ का। तो उसके मुकाबले आप देखेंगे तो इनकम बढ़ी है। फिर आप देखिए मार्च के कंपैरिजन, मार्च का जो जनवरी से मार्च बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्वार्टर था, इनफैक्ट बहुत ही बिजनेसेस के लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग क्वार्टर रहता है, तो लगभग 15,000 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट, सॉरी इनकम थी, जो अभी बढ़कर 13,388 करोड़ हो गई है। तो अर्निंग पर शेयर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 2.45 है, जो कि पिछले साल 1.91% था, फाइनेंशियल ईयर 20 में 2.59 था, जो कि जनवरी से मार्च 3.04। ओवरऑल एक स्ट्रॉन्ग नंबर्स है। उम्मीद है दोस्तों आपको वैल्यू मिल रही होगी। आप हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, और आप कुछ नया सीख रहे हैं तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब ये सब सेगमेंट रिजल्ट, किस बिजनेस ने कितना यहां पर जो है रेवेन्यू में कंट्रीब्यूशन किया है। सबसे बड़ी चीज है अभी भी जो तंबाकू का जो बिजनेस है वो अभी भी मेजर रेवेन्यू कंट्रीब्यूटर है।
जो कैश है, जो डिविडेंड जो है या जो प्रॉफिट्स जो है, जो भी मिल रहा है, हम जो देख पा रहे हैं, ये सब अभी भी लगभग 80 परसेंट से ऊपर इसी बिजनेस से आ रहा है। तो इसको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। लेकिन जो एफएमसीजी अदर्स बिजनेस है, कौन सा बिजनेस? जो ईपी वाला, आशीर्वाद वाला, फियामा वाला जो बिजनेस है, वो वाला बिजनेस आप देखिए, वो इंक्रीज हुआ है 125 करोड़ से 173 करोड़, जो कि पिछले साल था 125 करोड़ था, जो अब बढ़कर 173 करोड़ हो गया है। हाँ, लेकिन वही एक बात है, जो जनवरी से मार्च का जो क्वार्टर था 188 करोड़ था, तो 188 करोड़ से ये थोड़ा सा 173 करोड़ थोड़ा सा कम हुआ है। लेकिन जो ओवरऑल अगर आप देखें ये प्रॉफिट कम हुआ है, इनफैक्ट ये मैं प्रॉफिट्स की बात कर रहा हूं, लेकिन जो अगर आप इनकम की बात करें तो इनकम के हिसाब से थोड़ा इंक्रीज हुआ है। तो एफएमसीजी का भी बिजनेस ठीक ठाक अपना काम कर रहा है, प्रॉफिट में थोड़ा बहुत यहां पर भी कंट्रीब्यूशन है, 173 करोड़ का यहां पर नंबर्स है। होटल का बिजनेस अभी भी नुकसान में है और इसके लिए कंपनी को या किसी को भी दोष नहीं दे सकते क्योंकि स्थिति ही ऐसी है, लॉकडाउन लगे हुए हैं, लोग बाहर घूम नहीं रहे हैं, बाहर जा नहीं पा रहे हैं, तो वो बिजनेस अभी भी लॉस में। लेकिन सरप्राइजिंगली, जी हाँ, सरप्राइज सरप्राइज, एग्री बिजनेस ने चौंकाया है, बहुत अच्छा बिजनेस किया है। मार्च के कंपैरिजन में जहां तंबाकू या फिर एफएमसीजी का बिजनेस थोड़ा सा नीचे गया है, वहां एग्री बिजनेस 189 करोड़ से 195 करोड़ का यहां पर जो है जो बिजनेस है वो लाया है, वो प्रॉफिट्स लाया है। पेपर बिजनेस उसने भी बहुत अच्छा किया है, 323 करोड़ से 392 करोड़ हुआ है। तो एक चीज इस रिजल्ट से आने वाली है, जो हम जो फोकस करते हैं, जो एफएमसीजी का बिजनेस अच्छा करेगा, लेकिन पेपर का बिजनेस, एग्री बिजनेस जो है वो यहां पर अच्छा कर रहा है, जो बिल्कुल आंकड़ों में दिख रहा है। पेपर का बिजनेस हाँ मार्च से जून थोड़ा डाउन है, लेकिन पिछले साल के कंपैरिजन में करें तो अच्छा खासा पेपर के बिजनेस ने किया है। ओवरऑल जो रिजल्ट्स हैं उनको देख के लग रहा है कि जो नियर जो कोविड लेवल है उसके आसपास ये बिजनेस आ चुका है। अभी सेकेंड वेव ने सबको परेशान किया है, सब इस बार तो बहुत ही इमोशनली भी लोगों को, हम सबको दुख दिया है इसने, तो सेकेंड वेव का भी इंपैक्ट था, उसको भी हमको ध्यान में रखना पड़ेगा। नेक्स्ट जो चीज एक ट्रिगर जो हो सकता है वो होगा एजीएम, जो अगस्त 11 को होने वाली है। कंपनी के क्या नए प्लान्स हैं हमको एजीएम में पता चलेंगे, बहुत सारे डेटा हमको उस समय आएंगे। चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब करके रखिए, हम आपको ये सब चीजें आपको हम डिटेल में बताते रहेंगे। बाकी ये है इंपॉर्टेंट, कुछ ब्रांड्स में ऑलरेडी लीडरशिप आ गई है, जैसे आशीर्वाद है, बिंगो है, सनफीस्ट है, सेवलॉन है, क्लासमेट है, इन सब में ऑलरेडी एक लीडरशिप आईटीसी की है ही। बाकी तेरह बिजनेसेस हैं, पांच सेगमेंट, ये पांचों सेगमेंट को हमने थोड़ा-थोड़ा यहाँ पर इस वीडियो में बताने की कोशिश की है। 120 नए प्रोडक्ट उन्होंने लॉन्च किए हैं, 100 से ज्यादा कंट्रीज में प्रोडक्ट्स आ रहे हैं। और अभी आप कहेंगे कि मार्केट कैसा इन रिजल्ट्स के बाद रिएक्ट करेगा, तो दोस्तों आईटीसी में जो कंसर्न आ रहा है वो है ईएसजी का कंसर्न। प्रॉब्लम यहाँ पर हो रही है कि जो एफआईआईज है, जो बड़ा पैसा है, जो पैसा लॉन्ग टर्म के लिए है, वो पैसा यहाँ नहीं आ पा रहा है, वो ईएसजी कंसर्न्स के लिए। तो वो कब आएगा, कैसे आएगा, वो बता पाना बहुत ही मुश्किल है। बट बिजनेस बहुत ही स्ट्रांग है, बिजनेस प्रॉफिट कर रहा है, वो तो बिल्कुल दिख ही रहा है। स्टॉक का भाव नहीं बढ़ रहा है। नए टारगेट्स मुझे लगता है एक दो दिन में आ जाएंगे। वो नए टारगेट्स के साथ मैं फिर से हाजिर होऊंगा कुछ दिनों में, दो तीन दिन के बाद। मुझे उम्मीद है हर वीडियो की तरह आपको भी वैल्यू मिली होगी। आपने अपना समय दिया, कीमती समय दिया, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much दोस्तों।